नमस्कर, लस्सी बनाने जा रही है, थोड़ी घर्मी श्टार्ट हो गई है, तो कुछ ठंधा पे जरूरी है, इसके लिए बनाने के लिए मैं थोड़ा सा या इसकी उडली हूँ, एक कटुरी दही ले हूँ, यह पेकेट वाली दही है, घर्मी जो दही बनाते हैं, वो भी पेट के लिए भी अच्छा है, इसमें हम दो चमस सक्कर डालेंगे, सक्कर आप अपने स्वात के हिसाब से रख सकते हैं, अगर मीठा लेते हैं तो ज्यादा रखिए, कम अगर ठाते हैं तो कम रखिए, इसमें अच्छी तरह से, मत लेंगे, आप चाहें तो मिक्सर में भी बना सकते हैं, लेकिन ऐसे ज्यादा अच्छा लगता है, इसको अच्छी तरह से, आइस क्यूब जब तक पिखल लिए, उन तब तक चलाएंगे, लस्सी बहुत पिस्टी लगता है, इसके लिए गर्णियों में लस्सी, चाच, जू उस फूब के जो रियल जूस है, घर में जो बनते हैं, उसका इस्तेमाल करिए, उसका इस्तेमाल करिए, अच्छी तरह से मिला लेंगे जितने ही अच्छा है मिलेगा लस्षी उतनी हित्री ने और टेश्टी बनेगी घर में बनाके कोई भी चीज अगर हम खाते हैं तो उसे हद के लिए कपी अच्छा है बाहर के चीजों से लस्षी बन गया है दिखिए इसमें सटकर और इस दोने मिक्स हो गया है कितनी क्लिमी हो गई है लस्षी इसमें पानी और बूसरा कुछ भी डालने के जरूरत नहीं है अब कटोरी में देखते हैं कितना बना है अब कटोरी में दो गलस प्यास पस लस्षी बनी है बने ये और बदेगे कैसा बना धन्यबद कितना बना है